RRB NTPC CBT one previous year question paper को हम लोग देखने वाले हैं। Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, आज इस सेशन में हम लोग RRB NTPC previous year question paper को डिस्कस करेंगे। जो लोग भी RRB NTPC new vacancy 2024 की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, उनके लिए आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक बार सभी लोग देख लीजिए कि RRB NTPC CBT 1 में प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं और उसी पैटर्न पर आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए। फ्रेंड्स देखिए, इस बार आपके पास बड़ा ही सुनहरा मौका है। इस बार आप जी तोड़ मेहनत करिए और पूरा प्रयास करिए कि इस बार निश्चित रूप से आपका RRB NTPC 2024 में सिलेक्शन हो जाए। फ्रेंड्स देखिए, RRB NTPC CBT 1 previous year question paper का जो हमने सीरीज चला रखा था, आज उसका 20वां वीडियो है। इससे पहले ऑलरेडी मैंने आपको 19 सेशन कंप्लीट करा दिए थे। जिन्होंने इनको नहीं देखा है ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। इनका मैंने प्लेलिस्ट भी बना दिया है, आप चाहें तो चैनल पर चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके सभी वीडियोज़ को देख लीजिएगा। जो लोग पहली बार चैनल पर आए हुए हैं, पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी RRB NTPC new vacancy 2024 से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी लोग फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और जब इसको कंप्लीट देख लीजिएगा, पूरा देख लीजिएगा, तो कम से कम एक ग्रुप में अवश्य ही इसको शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया है कि आज इस सेशन में हम लोग RRB NTPC CBT 1 previous year question paper 2021 को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स, और यहाँ पर देखिए एनटीपीसी भी लिखा गया है। लास्ट ईयर जो RRB NTPC की वैकेंसी आई हुई थी उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नंबर भी यहाँ पर मेंशन किया गया है, CEN 01 2019। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एनटीपीसी लिखा गया है और ये एग्ज़ाम लिया गया था 12/3/2021 को, यानी कि ये RRB NTPC CBT 1 का बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, बिल्कुल ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है। फ्रेंड्स आज हमारा यह RRB NTPC CBT 1 previous year question paper का 20वां सेशन है। इससे पहले ऑलरेडी मैंने आपको 19 सेशन कंप्लीट करा दिए थे, जिन्होंने नहीं देखा है जरूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एक बार सभी लोग प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सेक्शन में एनटीपीसी लिखा गया है। चलिए आज के सेशन का पहला प्रश्न पढ़िए, सभी लोग प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र यानी कि कौन सा देश बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है। देखिए प्रश्न में नहीं पूछा गया है। जब भी आप एग्जाम में प्रश्न को पढ़िएगा ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, प्रश्न को दो बार जरूर पढ़िएगा।
चलिए बताइए फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र जो है, कौन सा देश जो है ये बिमस्टेक ऑर्गेनाइजेशन का, संगठन का मेंबर नहीं है। अगर आप आंसर जानते हैं तो आंसर कमेंट करते चलिए, इससे आपका रिवीजन होते चलेगा। और साथ ही साथ जो भी मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स एक्सप्लेन करके बताऊंगा उसको आप ध्यानपूर्वक सुनिएगा। इस तरह से एक प्रश्न के साथ साथ आपके दो से तीन प्रश्न जो हैं कवर होते चलेंगे। चलिए बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है। अच्छा, बात यहाँ पर आई है बिमस्टेक की, ठीक है ना, थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिए। देखिए बिमस्टेक का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होगा फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. अच्छा, इसकी एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, इसका स्थापना कब हुआ था, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका जो सेक्रेटरिएट है, इसका जो सचिवालय है वो कहाँ पर है, तो ढाका बांग्लादेश में है। ये सब याद रखिएगा। इसमें टोटल मेंबर कंट्रीज कितने हैं, कितने सदस्य देश हैं, तो सात सदस्य देश हैं। अब ये सात आपको याद कैसे रहेगा, मैं आपको एक छोटा सा तरीका बता देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये बिमस्टेक में कितने लेटर हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। तो इस तरह से आप रिलेट करके याद रखिएगा। हालांकि ये जो लेटर हैं उनके नाम पर इसके मेंबर कंट्रीज़ के नाम नहीं है, आपको सिर्फ नंबर ऑफ मेंबर कंट्रीज़ याद करने का मैंने तरीका बताया है, ठीक है ना। अच्छा, ये सात सदस्य देश कौन से हैं, तो सबसे पहले अपना प्यारा भारत है, उंगली पर काउंट करिए, अपना प्यारा भारत, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड, ठीक है ना। तो देखिए इसमें मालदीव जो है, मालदीव ये बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है, तो यहाँ पर मालदीव राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको आप याद रखिएगा। अच्छा, एक मैं करंट से रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूँ, उसको आप ध्यान रखिए। देखिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि भारत जो है, अभी भारत बिमस्टेक व्यापार शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किया हुआ है, ठीक है ना, और ये पहली बार इसने मेज़बानी किया हुआ है, ठीक है। भारत ने पहले बिमस्टेक बिजनेस शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किया है, यह अगस्त महीने में किया था, इसको आप ध्यान रखिएगा। अच्छा, बिमस्टेक शिखर सम्मेलन जो हुआ था, ठीक है ना, पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था अगर आपसे पूछा जाए तो पहला शिखर सम्मेलन हुआ था 2004 में। कहाँ पर हुआ था 2004 में? तो फ्रेंड्स ये थाईलैंड में हुआ था, थाईलैंड में हुआ था, ठीक है ना, थाईलैंड में हुआ था। दूसरा जो हुआ था वो आपका 2008 में हुआ था, इंडिया में हुआ था, इंडिया में नई दिल्ली में, ठीक है ना, इंडिया में हुआ था। क्लियर, याद रखिएगा। अच्छा, अभी जो है छठा इसका समिट होगा 2024 में, छठा समिट इसका होने वाला है 2024 में, ये थाईलैंड में होगा। क्लियर, तो ये सारे पॉइंट्स आप फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा। कहीं से भी प्रश्न पूछे, एग्जाम में प्रश्न न छूटे, इस प्रकार से मेरा प्रयास है कि आपको बताते चलूँ।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैम्बू डांस, इसको हम लोग बांस नृत्य भी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है ना, बांस नृत्य। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा बम्बू डांस के रूप में प्रख्यात चेरो, यहाँ पर देखिए अंग्रेजी में भी लिखा गया और कहीं कहीं आपको इस तरह से चेराओ भी लिखा मिलेगा, चेराओ नृत्य, ठीक है ना, चेराओ नृत्य। तो याद रखिएगा बैम्बू डांस के रूप में प्रख्यात चेरो नृत्य जो है किस राज्य का पारंपरिक सांस्कृतिक नृत्य है, बताइए। यहाँ पर अंग्रेजी में भी लिखा गया C H E R A W, C H E R A W, Cheraw या चेराव नृत्य जो है किस राज्य का पारंपरिक सांस्कृतिक नृत्य है। अब देखिए ये जो आपका यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चेरो नृत्य है या चेराव नृत्य है इसे बैम्बू डांस के रूप में, बांस नृत्य के रूप में जाना जाता है। और ये कहाँ का पारंपरिक सांस्कृतिक नृत्य है, तो फ्रेंड्स याद रखिएगा ये मिजोरम का है। क्लियर। अच्छा मिजोरम की हम बात करते हैं तो मिजोरम ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है, क्लियर ना, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि नागालैंड का लोक नृत्य क्या है, ये प्रश्न बनता है नागालैंड का। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में एन एल। नागालैंड का अगर आपसे पूछा जाए कि लोक नृत्य का नाम क्या है, तो एक बार एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है ना। इसका नाम है फ्रेंड्स लेसल पतु। यहाँ मैं अंग्रेजी में लिख देता हूँ L E S A L A P T U, Hindi में इसको इस तरह से लिखा जाता है लेसल पत्तू, लेसल पत्तू। लेसल पत्तू पूछेगा कि कहाँ का लोक नृत्य है, तो याद रखिएगा ये नागालैंड का है, ठीक है। अच्छा एक है आपका बार्डो छम नृत्य, एक आपका है बार्डो, जगह नहीं है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बार्डो, बार्डो छम नृत्य। बार्डो छम नृत्य कहाँ का है, बार्डो छम नृत्य, तो याद रखिएगा बार्डो छम नृत्य अरुणाचल प्रदेश का है, ठीक है। अच्छा मणिपुर में एक महोत्सव मनाया जाता है, मणिपुर में संगई महोत्सव आपको याद होगा। और हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ पर मनाया जाता है, हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो ये नागालैंड में मनाया जाता है। नागालैंड का लोक नृत्य लेसल पत्तू यहाँ पर मैंने लिख दिया है, ठीक है ना। अच्छा बार्डो छम नृत्य अरुणाचल प्रदेश का है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा। ये चेराव नृत्य जो है ये मिजोरम का है। क्लियर फ्रेंड्स। चलिए देखिए अगला प्रश्न है कि पंडित बिरजू महाराज किस भारतीय नृत्य शैली के महान नर्तक हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह इस तरह के प्रश्न जो है RRB NTPC में पूछा जाता है। तो देखिए पंडित बिरजू महाराज जो हैं ये किस भारतीय नृत्य शैली के महान नर्तक हैं, तो फ्रेंड्स ये आपके कथक के हैं। कथक उत्तर भारत का नृत्य शैली है, याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा कुछ और मैं आपके नर्तकों का नाम बता रहा हूँ कि वे किस शैली के हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। जैसे कि सोनल मानसिंह, अगर आपसे पूछा जाए कि सोनल मानसिंह, यहाँ मैं लिखते चलता हूँ, ठीक है ना, सोनल मानसिंह, ठीक है ना, ये किस भारतीय नृत्य शैली के महान नर्तकी हैं सोनल मानसिंह, तो याद रखिएगा ओडिसी की। किसकी? ओडिसी की। क्लियर, ओडिसी की। अच्छा अगर आपसे पूछा जाए कि मल्लिका साराभाई, मल्लिका साराभाई जो है ये किस नृत्य शैली के महान नर्तकी हैं, तो मल्लिका साराभाई हैं कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम के, ठीक है। रुक्मणी देवी अरुंडेल भरतनाट्यम, यामिनी कृष्णमूर्ति कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम दोनों, शोभना नारायण, शोभना नारायण ये याद रखिएगा, शोभना नारायण, इनका भी संबंध शोभना नारायण का कथक से है, नारायण, ठीक है ना। शोभना नारायण का भी संबंध किससे है? कथक से है। तो आप दो नाम एटलीस्ट याद रखिए, पंडित बिरजू महाराज और शोभना नारायण, इनका संबंध कथक से है। सोनल मानसिंह मैंने बताया ओडिसी से इनका संबंध है। मल्लिका साराभाई कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम, रुक्मणी देवी अरुंडेल भरतनाट्यम, यामिनी कृष्णमूर्ति कुचिपुड़ी और भरतनाट्यम, ठीक है। चलिए, अच्छा कुछ वाद्य यंत्र के वादक भी हैं जो पूछे जाते हैं, जैसे कि उस्ताद बिस्मिल्लाह खान क्या बजाते हैं, तो ये प्रसिद्ध सहनाई वादक है, सहनाई बजाते हैं, ठीक है ना। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया, तो ये बांसुरी वादक हैं, और पन्नालाल घोष भी बांसुरी वादक हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, प्रसिद्ध सितार वादक पंडित रविशंकर और तबला वादक जाकिर हुसैन, याद रहेगा ना इतना आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि काकोरी कांड की घटना किस वर्ष में हुई थी? काकोरी कांड की घटना, अब इसको काकोरी ट्रेन एक्शन के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल ये घटना है 9 अगस्त 1925 की। कब की है? 9 अगस्त 1925 की ये घटना है, ठीक है फ्रेंड्स। 9 अगस्त 1925 को काकोरी नामक स्टेशन पर सरकारी खजाना को लूटा गया था और ये खजाना लूटने का विचार जो है रामप्रसाद बिस्मिल का था, ठीक है। और इसमें देखिए रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह और अशफाक उल्ला खान, ये चार नाम याद रखिएगा। रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह और अशफाक उल्ला खान को इसमें फांसी की सज़ा दी गई थी। प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से किसको काकोरी कांड में फांसी की सज़ा दी गई थी, तो ये चार लोगों का नाम बताया मैंने, रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह और अशफाक उल्ला खान को फांसी की सज़ा दी गई थी। अच्छा, सचिंद्र सन्याल भी इसमें संलिप्त थे। सचिंद्र सन्याल को आजीवन कारावास की सज़ा हुई थी और एक मनमथ नाथ को मनमन मनमथ नाथ जो मनमथ नाथ को जो है चौदह वर्ष की कैद की सज़ा हुई थी। तो याद रखिएगा चार लोगों को आजीवन कारावास, चार लोगों को फांसी की सज़ा हुआ था, रामप्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन सिंह और अशफाक उल्ला खान को। सचिंद्र सन्याल को आजीवन कारावास की सज़ा हुई थी और मनमथ नाथ को चौदह वर्ष की कैद की सज़ा हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सा असम में स्थित नहीं है? असम में इसमें से कौन सा स्थित नहीं है बताइए फ्रेंड्स, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। देखिए असम में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान है, मानस राष्ट्रीय उद्यान है, ये आपके असम में स्थित है। अच्छा, असम के कुछ और राष्ट्रीय उद्यान मैं बता रहा हूँ, याद रखिएगा। रायमोना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? रायमोना असम में है, ठीक है। देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान, देहिंग पटकाई, देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है फ्रेंड्स? यह असम में है, ठीक है। तो इतना आप याद रखिए, काजीरंगा, नामेरी, मानस, रायमोना और देहिंग पटकाई ये असम में है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ये डंपा टाइगर रिजर्व जो है, डंपा ये आपका मिजोरम में है, ये असम में स्थित नहीं है, जो कि प्रश्न में पूछा गया है कि कौन सा असम में स्थित नहीं है, तो ये डंपा जो कि मिजोरम में स्थित है। क्लियर।
चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि भारत में कितने जैव विविधता हॉट स्पॉट मौजूद हैं? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताइए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा कि भारत में कितने जैव विविधता हॉट स्पॉट मौजूद हैं, बताइए। तो भारत में जो है टोटल चार जैव विविधता हॉट स्पॉट हैं। कौन कौन से हैं? तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पश्चिमी घाट, ठीक है ना, पश्चिमी घाट, उसके बाद आपका हिमालय, ठीक है ना, उसके बाद इंडो बर्मा क्षेत्र, इंडो बर्मा क्षेत्र, तीन हो गए। उसके बाद सुंदरलैंड क्षेत्र, सुंदरलैंड क्षेत्र, ठीक है ना, सुंदरलैंड क्षेत्र। तो एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है, तो ये चार जैव विविधता हॉट स्पॉट मौजूद हैं, याद रखिएगा। अच्छा फ्रेंड्स, जैव विविधता हॉट स्पॉट ये शब्द जो है, जैव विविधता हॉट स्पॉट शब्द, ये शब्द किसने गढ़ा था? तो ये गढ़ा था किसने? नॉर्मन मायर्स ने गढ़ा था। यहाँ मैं लिखता हूँ किसने गढ़ा था, तो नॉर्मन, यहाँ मैं लिखता हूँ किसने गढ़ा था, तो नॉर्मन मायर्स ने गढ़ा था, नॉर्मन मायर्स ने गढ़ा था, याद रखिएगा। अगर पूछा जाए कि जैव विविधता हॉटस्पॉट शब्द किसने गढ़ा था, तो नॉर्मन मायर्स ने गढ़ा था। भारत में कितने जैव विविधता हॉटस्पॉट क्षेत्र हैं? तो चार हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, ये भी याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स ये प्रत्येक वर्ष 22 मई के दिन मनाया जाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मधुबनी चित्रकला शैली की उत्पत्ति किस राज्य से हुई है? मधुबनी चित्रकला शैली की उत्पत्ति, ठीक है, बताइए। तब तक मैं कुछ लिख रहा हूं और भी कला जो कि राज्यों से संबंधित है, बताइए, बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर इसका क्या होगा, बताइए। सब लोग आंसर कमेंट करिए। हाँ, अब यहाँ पर देखिए मधुबनी चित्रकला शैली यानी कि मधुबनी पेंटिंग बोलते हैं, ये आपका बिहार से रिलेटेड है। पटना कलम शैली, ठीक है ना, पटना कलम शैली, पटना कलम शैली चित्रकला है एक, पटना कलम शैली, तो ये पटना नाम ही आ रहा है, ये भी बिहार से ही रिलेटेड है, ठीक है। अच्छा, एक कालीघाट पाट कला शैली है, कालीघाट पाट कला शैली ये कहाँ से संबंधित है? तो ये वेस्ट बंगाल से, पश्चिम बंगाल से संबंधित है। एक पटचित्र कला है, पटचित्र कला संबंधित किससे है? पटचित्रा, पटचित्रा कला, तो फ्रेंड्स ये आपका उड़ीसा से संबंधित है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये पटचित्रा पूछा जा चुका है, ठीक है ना। कालीघाट पाट कला शैली याद रखिएगा, ये पश्चिम बंगाल से है। मधुबनी पेंटिंग ये आपका बिहार से है और पटना कलम भी बिहार से रिलेटेड है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि अठारह का सिपाही विद्रोह किस तिथि को शुरू हुआ था? अठारह का सिपाही विद्रोह जो है ये किस तिथि से शुरू हुआ था? अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी, याद रखिएगा उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है ना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन था? इंग्लैंड का, ठीक है ना, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? पामर्स्टन थे, पामर्स्टन थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय, ठीक है। और ये शुरू हुआ था दस मई अठारह सौ सत्तावन को, दस मई अठारह सौ सत्तावन को, याद रखिएगा फ्रेंड्स। कहाँ से? तो मेरठ से, ठीक है। अच्छा, इसका जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है? तो इसका प्रतीक क्या है? तो फ्रेंड्स कमल और रोटी है। क्या है? कमल, ठीक है ना, कमल और रोटी इसका प्रतीक है, ठीक है ना, ये भी आप ध्यान रखिए। चलिए, भारत के कितने राज्यों की सीमाएं बांग्लादेश से जुड़ी हुई हैं? भारत के कितने राज्यों की सीमाएं बांग्लादेश से जुड़ी हुई हैं? बताइए राइट आंसर क्या होगा? बांग्लादेश से कितने राज्य की सीमाएं जुड़ी हुई हैं? तो देखिए पांच भारतीय राज्य हैं। कितने? पांच भारतीय राज्य हैं जो कि बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। ये कौन कौन से हैं? तो एक वेस्ट बंगाल हो गया, दूसरा आपका मिजोरम हो गया, ठीक है ना, यहाँ मैं मिजोरम लिख देता हूँ, ठीक है ना। उसके बाद आपका मेघालय हो गया, ठीक है ना, हिंदी में लिख रहा हूँ जल्दी हो जाएगा, मेघालय, ठीक है ना। एक आपका मेघालय हो गया, एक आपका त्रिपुरा हो गया और एक आपका असम हो गया। तो ये देखिए ये पांच राज्य हैं जो कि बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं। और ये त्रिपुरा है, आपने पढ़ा हुआ है कि तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। चलिए, और भारत सबसे ज़्यादा लैंड बाउंड्री भी बांग्लादेश से ही शेयर करता है। चलिए, भारत रत्न से सम्मानित भूपेन हजारिका का गृह राज्य कौन सा है? उस समय भूपेन हजारिका जी को भारत रत्न दिया गया था, इसलिए यह प्रश्न पूछा गया था। अच्छा, मैं अब आपको बता रहा हूं कि 2024 में जो है टोटल कितने लोगों को, पहले इसका आंसर बताता हूँ, भूपेन हजारिका असम से संबंधित थे, ठीक है ना। अभी जो है भारत रत्न से पांच लोगों को सम्मानित किया गया है। ये लोग कौन कौन से हैं? तो कर्पूरी ठाकुर हैं, ठीक है ना। कर्पूरी ठाकुर को जननायक कहा जाता है, जननायक, ठीक है ना। ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, ठीक है ना। ये दो बार बिहार के मुख्यमंत्री रहे थे, क्लियर, याद रखिएगा, कर्पूरी ठाकुर। उसके बाद एम एस स्वामीनाथन को दिया गया है, जो कि भारत में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। उसके बाद देखिए पी वी नरसिम्हा राव को दिया गया, तीन व्यक्ति हो गए। चौथा लालकृष्ण आडवाणी और चौधरी चरण सिंह। तो ये पांच लोगों को जो है 2024 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अच्छा, भारत रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो याद रखिएगा 1954 में, ठीक है। तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा। आगे जो है भारत रत्न से संबंधित आपको एक प्रश्न और मिलेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न हमारा है कि स्पिरिट लैंप में मैग्नीशियम के फीते के जलने के परिणाम स्वरूप इनमें से कौन सा उत्पाद बनेगा?
बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा फ्रेंड्स। तो देखिए ये जो स्पिरिट लैंप है इसमें मैग्नीशियम का जो रिबन है, फीता है, उसके जलने के परिणाम स्वरूप इसमें आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड का उत्पाद प्राप्त होगा। यहाँ पर देखिए मैग्नीशियम ऑक्साइड यहाँ पर लिखा गया है, मैग्नीशियम ऑक्साइड का, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन गणतंत्र भारत के, यहाँ पर कौन बना लीजिएगा, ठीक है ना, कौन गणतंत्र भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न का प्रथम पुरस्कार प्राप्तकर्ता नहीं है। देखिए नहीं पूछा गया, तो उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न को शुरू किया गया था और उस समय ये दिया गया था आपको सी राजगोपालाचारी, सी वी रमन और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को, ठीक है ना, इन तीनों को दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में एक साथ। एम विश्वेश्वरैया को नहीं दिया गया था, जो कि प्रश्न पूछा गया कौन प्राप्तकर्ता नहीं थे, ठीक है ना। चलिए प्रथम प्राप्तकर्ता, तो ये एम विश्वेश्वरैया नहीं थे, ऑप्शन यहाँ पर तीसरा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित में से देखिए किस राज्य की सीमा मिजोरम से नहीं जुड़ी हुई है, मिजोरम से नहीं जुड़ी हुई है। देखिए मिजोरम से जो है, मिजोरम से किसकी सीमा लगती है, तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, देखिए मिजोरम से जो है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, मिजोरम से मणिपुर, असम और त्रिपुरा लगता है, ठीक है ना, यहाँ पर दिया भी गया है मणिपुर, असम और त्रिपुरा, ये आपकी मिजोरम से सीमा साझा करते हैं, ठीक है ना। मेघालय जो है, मेघालय ये मिजोरम से नहीं लगा हुआ है, मेघालय नहीं लगा हुआ है, ठीक है, याद रखिएगा, मेघालय नहीं लगा हुआ है, याद रखिएगा। और मिजोरम की अगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो मिजोरम जो है बांग्लादेश और म्यांमार से भी सीमा साझा करता है। मिजोरम जो है ये बांग्लादेश से भी और म्यांमार से भी सीमा साझा करता है, ठीक है ना, म्यांमार से भी ये सीमा साझा करता है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न हमारा कि भारतीय रुपये के प्रतीक चिन्ह, जो भारतीय रुपये का प्रतीक चिन्ह है, ये प्रतीक चिन्ह कौन सा है, तो इस तरह से आपको लिखा मिलेगा, ये आपका प्रतीक चिन्ह है, ठीक है ना। भारतीय रुपये का ये प्रतीक चिन्ह जो है इसकी संकल्पना और डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया था, तो फ्रेंड्स ये तैयार किया गया था किसके द्वारा, तो ये तैयार किया गया था आपके आईआईटी बॉम्बे के स्नातकोत्तर उदय कुमार हैं, ठीक है ना, इन्हीं के द्वारा किया गया था, उदय कुमार के द्वारा, ठीक है ना। और इसके जो है किस वर्ष अपनाया गया था, तो इसको अपनाया गया था 2010 में, ठीक है ना, 2010 में अपनाया गया था, इसे भी आप याद रखिएगा। और देखिए ये जो आपका रुपया का चिन्ह है इस तरह का, यह चिन्ह देवनागरी और रोमन भाषाओं का मिश्रण है। यह चिन्ह जो है ये देवनागरी और रोमन भाषाओं का मिश्रण है, ये भी प्रश्न बन सकता है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डी उदय कुमार होगा। देखिए अक्टूबर 2020 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टी नहीं है? मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टी। अब उस समय का ये करंट का क्वेश्चन था, लेकिन अब आपको रिसेंटली वाला याद रखना है। देखिए वर्तमान समय की मैं बात कर रहा हूँ, जब मैं आपको वीडियो ये बना रहा हूँ, ठीक है ना, उस समय भारत में टोटल छः राष्ट्रीय पार्टी हैं। टोटल कितने नेशनल पार्टीज हैं? तो टोटल छः राष्ट्रीय पार्टी हैं। कौन कौन सी राष्ट्रीय पार्टी हैं? तो याद रखिए, एक तो आपका भारतीय जनता पार्टी हो गया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस हो गया, दो आपको याद हो गए, ठीक है। एक बहुजन समाज पार्टी हो गया तीन, एक आपका भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, जो कि यहाँ पर लिखा गया भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी, ठीक है ना। एक बहुजन समाज पार्टी दो मैंने बता दिया, एक आपका बीजेपी और कांग्रेस चार हो गए, और एक आम आदमी पार्टी है पाँच, और एक आपका नेशनल पीपुल्स पार्टी है छः, ठीक है ना। तो एक बार मैं और रिपीट कर दूं, छः टोटल राष्ट्रीय पार्टी हैं भारत में अभी वर्तमान में। एक आपका बीजेपी, एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दो हो गया, एक बहुजन समाज पार्टी, एक भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी चार हो गया, एक आम आदमी पार्टी पाँच हो गया, और एक नेशनल पीपुल्स पार्टी छः हो गया, ठीक है। तो अभी के रूप में देखें तो ये नहीं है और ये नहीं है, दोनों नहीं है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच चौसा का युद्ध जो है किस वर्ष में लड़ा गया था। अच्छा देखिएगा कि हुमायूं जो है ना टोटल इसने चार युद्ध लड़े हैं हुमायूं ने। कौन कौन से युद्ध है, तो एक चौसा का युद्ध है जो कि प्रश्न में पूछा गया है। चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में, ठीक है ना। पंद्रह सौ उनचालीस में शेरशाह और हुमायूं के बीच में इस युद्ध में शेर खां विजयी रहा था, और इसी युद्ध के उपरांत जो है शेर खां शेरशाह की पदवी धारण किया था, ठीक है ना। पहले इसका नाम शेरशाह था, लेकिन इसी युद्ध के बाद शेर खां ने शेरशाह की पदवी धारण किया था, ठीक है। ये चौसा के युद्ध के उपरांत। उसके बाद देखिए अगला युद्ध हुआ था पंद्रह सौ, यहाँ मैं लिख देता हूँ पंद्रह सौ, यहाँ मैं लिख देता हूँ, चलिए चालीस में, ये आपका बेलग्राम का युद्ध या कन्नौज का युद्ध होता है। तो ये दो युद्ध हो गए। उसके बाद देखिए पंद्रह सौ इकतीस में देवरा का युद्ध हुआ था, ठीक है। उसके बाद पंद्रह सौ पचपन में सरहिंद का युद्ध हुआ था। तो ये चार युद्ध जो है हुमायूं ने लड़े हैं अपने जीवन काल में। सबसे पहले पंद्रह सौ इकतीस का आपका देवरा का युद्ध, फिर पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध, पंद्रह सौ चालीस में बिलग्राम का युद्ध और पंद्रह सौ पचपन में सरहिंद का युद्ध, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष सतत विकास लक्ष्यों को परिभाषित किया, बताइए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आज के भी संदर्भ में ये इंपॉर्टेंट है। देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस वर्ष सतत विकास लक्ष्यों को परिभाषित किया, बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो ये किया था 2015 में, ठीक है ना। देखिए 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की सत्तरवीं बैठक हुई थी, ठीक है ना। सत्तरवीं बैठक में जो है दो हज़ार तीस, दो हज़ार तीस, ठीक है ना, टू थाउजेंड थर्टी, दो हज़ार तीस सतत विकास हेतु एजेंडा के तहत जो है सत्रह विकास लक्ष्य, सत्रह जो है आपके जो सत्रह आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको चिन्हित किया गया, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आप याद रखिएगा, 2015 यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्लियर है। अच्छा यहाँ बात आई है संयुक्त राष्ट्र महासभा की, जिसको कि हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, यही बोलते हैं ना। और देखिए ये जो आपका यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली है, संयुक्त राष्ट्र महासभा जो है, इसको जो है विश्व की लघु संसद कहा जाता है, विश्व की लघु संसद कहा जाता है इसको, ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसमें सभी देशों के प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि आंत्र रस भोजन में मौजूद प्रोटीन को किन अणुओं में परिवर्तित करते हैं।
बताइए फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंत्र रस जो है ये भोजन में जो मौजूद आपके क्या है, भोजन में मौजूद आपके प्रोटीन हैं उनको किन अणुओं में ये परिवर्तित करते हैं। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिए, देखिए फ्रेंड्स आंत्र रस जो होते हैं, आंत्र रस उसमें चार प्रकार के, ठीक है, उसमें नहीं पांच प्रकार के, ये पांचों जान लीजिए, पांच प्रकार के जो हैं एंजाइम उपस्थित होते हैं। एक तो आपका इरेप्सिन हो गया, एक आपका कौन सा हो गया, एक आपका हो गया इरेप्सिन, ठीक है ना, इरेप्सिन, यहाँ मैं लिख देता हूँ इरेप्सिन, एक आपका इरेप्सिन हो गया, एक एक करके मैं लिखता हूँ। इरेप्सिन जो है यह प्रोटीन एवं पेप्टोन को, यह प्रोटीन और पेप्टोन को जो है अमीनो एसिड में बदलता है। तो यहाँ पर देखिए अमीनो अम्ल यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। उसके बाद देखिए एक एंजाइम है माल्टेज, एक एंजाइम है माल्टेज। माल्टेज क्या करता है, तो माल्टेज यह माल्टोज को ग्लूकोज शर्करा में परिवर्तित करता है। और एक आपका है, एक आपका है सुक्रेज, एक आपका है सुक्रेज, ठीक है ना। सुक्रेज क्या करता है, तो सुक्रेज करता है, सुक्रेज को ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। एक आपका लैक्टेज है, ठीक है ना, एक आपका लैक्टेज है, एक आपका क्या है, लैक्टेज है। लैक्टेज क्या करता है, तो लैक्टेज जो है ये लैक्टेज को ग्लूकोज और लैक्टोज में परिवर्तित करता है। और एक आपका लाइपेज है, यह इमल्सीकृत वसाओं को ग्लिसरीन और फैटी एसिड में परिवर्तित करता है, लाइपेज, लाइपेज, ठीक है ना। तो ये पांचों अम्ल आप याद रखिएगा, पांचों एंजाइम, ठीक है ना, इरेप्सिन, माल्टेज, सुक्रेज, लैक्टेज और लाइपेज, ठीक है, ये आंत्र रस के एंजाइम हैं। और ये इरेप्सिन जो है, इरेप्सिन जैसे मैंने बताया है कि यह प्रोटीन और पेप्टिन को अमीनो अम्ल में चेंज करता है। चलिए उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस भूतपूर्व आईएनए नेता, आईएनए इंडियन नेशनल आर्मी वाला है, सुभाष चंद्र बोस वाला, इन पर ब्रिटिश भारत की सरकार के विरुद्ध युद्ध भड़काने का आरोप नहीं लगा था, नहीं लगा था। अच्छा, ये आईएनए जो मुकदमा हुआ था, आईएनए के नेतृत्व पर जो मुकदमा चलाया गया था, इसको लाल किला मुकदमा के नाम से भी जाना जाता है। 1945 की ये घटना है, याद रखिएगा 1945 ईस्वी की ये घटना है, दिल्ली मुकदमा या लाल किला मुकदमा, ठीक है, दोनों तरीके से याद रखिएगा। ये मुकदमा प्रेम कुमार सहगल, शाहनवाज खान और गुरुबख्श सिंह ढिल्लों पर चलाया गया था, ठीक है ना। इसमें आरोपी नहीं थे मोहन सिंह, तो यहाँ पर राइट आंसर मोहन सिंह हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स, इनके बचाव के लिए, ठीक है ना, इनको, इन सभी के बचाव के लिए जो है एक वकीलों का ग्रुप बनाया गया था, जिसमें मैं बता देता हूँ भोला भाई देसाई, कैलाशनाथ काटजू, तेज बहादुर सप्रू, पंडित जवाहरलाल नेहरू और अरुणा आसफ अली थी। नाम याद रखिएगा, भोला भाई देसाई, कैलाशनाथ काटजू, तेज बहादुर सप्रू, तेज बहादुर सप्रू का पूछा जाता है, ठीक है ना, पंडित जवाहरलाल नेहरू और अरुणा आसफ अली, ये बचाव दल के वकील थे, ठीक है। चलिए देखिएगा कि निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के लिए कौन सा लेंस उपयुक्त होता है। कल ही वाले सेशन में पूछा गया था कि जो निकट दृष्टि दोष है, ठीक है ना, निकट दृष्टि दोष, उसमें पूछा गया था कि ये निकट दृष्टि दोष में होता क्या है, तो मैंने उस समय डिटेल में बताया था। आज भी मैं बता देता हूँ, निकट दृष्टि दोष को मायोपिया बोला जाता है, मायोपिया, ठीक है ना, इसको मायोपिया बोला जाता है। और इसमें होता क्या है निकट दृष्टि दोष में, तो लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, लेंस की क्षमता बढ़ जाती है और फोकस दूरी इसमें घट जाती है, ठीक है ना, याद रखिएगा। और इसमें जो आपके प्रतिबिंब है ना, इस कारण से इसमें प्रतिबिंब, वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बन करके रेटिना के आगे बनता है, क्लियर। और इसमें अवतल जो लेंस है उसका उपयोग किया जाता है। और इसके जस्ट अपोजिट होता है आपका दीर्घ दृष्टि दोष, ठीक है ना, इसका अपोजिट होता है दीर्घ दृष्टि दोष, जिसको कि हम लोग दूर दृष्टि दोष बोलते हैं, हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं, ठीक है। और इसमें उत्तल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया था, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स ये किस में जोड़ा गया था, तो ये जोड़ा गया था आपका छियासीवां संविधान संशोधन 2002, ठीक है ना, याद रखिएगा, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के तहत जोड़ा गया था, क्लियर। और इस संविधान संशोधन में जो है अनुच्छेद 21 ए को सम्मिलित किया गया था और 6 से लेकर के 14 वर्ष से कम आयु के सभी बच्चों को मौलिक अधिकार के रूप में शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 21 ए में जोड़ा गया था, ठीक है, याद रखिएगा, अनुच्छेद 21 ए इंपॉर्टेंट है। और बाकी बयालीसवां संविधान संशोधन आपको पता है, ठीक है ना, इसको आ, कहा जाता है क्या, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, लघु संविधान कहा जाता है। और इस संशोधन के तहत भारतीय संविधान में तीन नए शब्द जोड़े गए थे। आपका बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1976 में हुआ था, तीन नए शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता जोड़े गए थे, ठीक है ना। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, अब यहाँ पर देखिए सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान जो है ये किस राज्य में है, तो सरिस्का जो है फ्रेंड्स ये आपका राजस्थान में है, याद रखिएगा। अच्छा, राजस्थान में और भी राष्ट्रीय उद्यान है जिनका नाम आपको याद रखना है। राजस्थान के और भी राष्ट्रीय उद्यान हैं जिनको आपको याद रखना है। जैसे कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि राजस्थान में और कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान हैं, तो क्या जवाब दीजिएगा आप, तो राजस्थान में एक है आपका मुकुंदरा हिल दर्रा, यहाँ मैं लिखता हूँ, ठीक है ना, मुकुंदरा हिल्स दर्रा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है ना, ये कहाँ पर है पूछा जाएगा तो राजस्थान में है। उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि डेजर्ट नेशनल पार्क कहाँ पर है, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान, desert national park, desert desert national park कहाँ पर है, तो ये भी आपका राजस्थान में है। केवलादेव घाना पक्षी विहार कहाँ पर है, तो राजस्थान में है। तो इतना आप जरूर याद रख लीजिए, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर NIC जिसको बोला जाता है शॉर्ट में, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स, इंफॉर्मेटिक्स, ठीक है ना, ये आपसे पूछा गया है।
बताइए। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स इस तरह से है ये, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स, ठीक है ना, इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। यहाँ पर थोड़ा सा हिंदी में एरर हुआ है, इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, ठीक है। ये कहाँ पर, मतलब ये स्थापित हुआ था कब? तो ये 1976 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था, ठीक है ना, 1976 में हुआ था, याद रखिएगा 1976 में। और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, याद रखिएगा। और इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन पूछेगा, यानी कि ये किसके अधीन आता है, तो ministry of electronics and information technology के ये अधीन आता है, यानी कि इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन सा है, तो ministry of electronics and information technology, ठीक है। चलिए एनआईसी का नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से देखिए किस राज्य में प्रसिद्ध सूर्य मंदिर स्थित है। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, बट आपको याद रखना है, ठीक है ना। यहाँ से मैं आपको पाँच छः प्रश्न कराऊंगा। सूर्य मंदिर जो है आपका कोणार्क सन टेम्पल, ये आपको पता है कि उड़ीसा में है। उड़ीसा में और कौन सा टेम्पल है, तो ये भी आपको याद होगा कि उड़ीसा में लिंगराज मंदिर है, ठीक है ना, लिंगराज मंदिर उड़ीसा में, ये भी पूछा जाता है। अच्छा, अब तमिलनाडु में आइए। तमिलनाडु में बड़ा फेमस है मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर, ठीक है ना। मीनाक्षी मंदिर पूछा भी जाता है कहाँ पर है, तो तमिलनाडु में, ठीक है। अच्छा, आंध्र प्रदेश में एक मंदिर है लेपाक्षी मंदिर। अच्छा, लेपाक्षी और मीनाक्षी मिक्स मत कीजिएगा, ये मीनाक्षी तमिलनाडु में है और लेपाक्षी आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश में और भी है, जैसे कि रंगनाथ मंदिर। रंगनाथ मंदिर कहाँ पर है, तो आंध्र प्रदेश में है, ठीक है ना। रामप्पा मंदिर पूछा जाएगा, रामप्पा मंदिर कहाँ पर है, रामप्पा मंदिर, तो ये आपका आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तिरुपति बालाजी मंदिर कहाँ पर है, तो आंध्र प्रदेश में। अभी ये चर्चा में भी रहा था तिरुपति बालाजी वेंकटेश्वर मंदिर, ठीक है। अच्छा, पंजाब में कौन सा है, तो ये गोल्डन टेम्पल है अमृतसर में, ठीक है। तो देखिए कितना प्रश्न मैंने आपका कवर करवा दिया। चलिए देखिए, विश्व व्यापार संगठन जिसको कि डब्ल्यू टी ओ बोला जाता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो फ्रेंड्स मैंने इससे प्रीवियस वाले सेशन में बताया था कि गैट के स्थान पर जो है उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी। गैट का फुल फॉर्म भी मैंने बताया था, क्या बताया था? General agreement on tariffs and trade, general agreement on tariff and trade, ठीक है ना, मैंने बताया था आपको। उन्नीस सौ पंचानवे में इसका स्थापना हुई थी, ठीक है। डब्ल्यू टी ओ के हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है और प्रेजेंट में इसका डायरेक्टर जनरल कौन है, तो डायरेक्टर जनरल मैंने कई दफ़ा बताया है, नगोजी अंकोजो इवेला, ठीक है ना, ये वर्तमान में डब्ल्यू टी ओ की डायरेक्टर जनरल हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि देखिए कि हम्पी को किसके द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है? हम्पी को किसके द्वारा विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है? तो हम्पी को जो है ये यूनेस्को के द्वारा, ठीक है ना। अच्छा, हम्पी है कहाँ पर? तो ये कर्नाटक में पड़ेगा। हम्पी से कुछ याद आ रहा होगा आपको, ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी हम्पी, और किस नदी के किनारे स्थित है? तो तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है ना। ये इतना याद रखिए। बात यूनेस्को की आई हुई है तो यूनेस्को के बारे में जान लीजिए।
इसका स्थापना 1948 में लंदन में किया गया था, ठीक है ना, सॉरी 1945 में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, 1945 में इसकी स्थापना लंदन में किया गया था, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है, ठीक है ना, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है, फ्रांस में, ठीक है, याद रखिएगा 1945। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारतीय संविधान के अनुसार पंचायत सदस्य होने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है। पंचायत सदस्य होने के लिए, पंचायत सदस्य होने के लिए न्यूनतम आवश्यक आयु कितनी है बताइए। तो फ्रेंड्स ये कितना है, याद रखिए ये आपके 21 साल होगा, ठीक है ना, पंचायत सदस्य होने के लिए इंपॉर्टेंट है। अच्छा, लोकसभा के सदस्य होने के लिए 25 साल, विधानसभा के सदस्य होने के लिए 25 साल, विधान परिषद और राज्यसभा के सदस्य होने के लिए 30 साल, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एमआरटीपी अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में निम्नलिखित में से एमआरटीपी का कौन सा पूर्ण रूप सही है। एमआरटीपी इसको हिंदी में, सॉरी अंग्रेजी में फुल फॉर्म पूछा गया है, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होगा मोनोपोलीज एंड रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड यहाँ पर देखिए लिया गया है मोनोपोलीज एंड रिस्ट्रिक्टिव, देखिए कहाँ पर लिखा है monopolies and restrictive trade and practices act, ठीक है ना, ये इसका फुल फॉर्म होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1969, याद रखिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है, उन्नीस सौ उनहत्तर में 1969 में, याद रखिए उन्नीस सौ उनहत्तर में एमआरटीपी अधिनियम के अधिनियमित होने के बाद इसको 1970 से प्रभावी किया गया था, ठीक है, 1919 में ये अधिनियमित हुआ और 1970 से ये प्रभावी हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला प्रश्न है कि खाली स्थान दिया गया है, स्थित चैलेंजर द्वीप को पृथ्वी पर ज्ञात सबसे गहरा बिंदु माना जाता है। बताइए कहाँ पर जो है यह, मतलब ये चैलेंजर द्वीप जो है ये आपका पृथ्वी पर ज्ञात सबसे गहरा बिंदु माना जाता है, तो ये मैरियाना ट्रेंच में, मैरियाना खाड़ी में स्थित है, ठीक है ना। चैलेंजर द्वीप को पृथ्वी पर ज्ञात सबसे गहरा बिंदु माना जाता है। मैरियाना ट्रेंच है कहाँ पर, तो ये प्रशांत महासागर में है, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग। देखिए अगला प्रश्न है कि भारत के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किए गए सभी विधेयक किसके अनुमोदन के बाद ही लागू हो सकते हैं। बताइए, प्रश्न बड़ा ही बढ़िया है। भारत में दोनों सदनों लोकसभा और राज्यसभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किए गए सभी विधेयक खाली स्थान देकर के पूछा गया है कि अनुमोदन के बाद ही लागू होते हैं। तो लोकसभा और राज्यसभा से पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति के पास जाता है और राष्ट्रपति के अनुमोदन के उपरांत ही यह लागू होता है, तो राष्ट्रपति यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिएगा कि सोलहवीं लोकसभा के अध्यक्ष का नाम क्या था। देखिए बड़ा पुराना प्रश्न पूछ लिया गया है, तो सोलहवीं और पंद्रहवीं भी आप याद रखिएगा, चौदहवीं भी याद रखिएगा। अगर आपसे चौदहवीं पूछेगा तो चौदहवीं लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो सोमनाथ चटर्जी थे चौदहवीं। अच्छा अगर पंद्रहवीं पूछेगा तो पंद्रहवीं का मीरा कुमार थी, पंद्रहवीं का, ठीक है ना, याद रखिएगा। सोलहवीं पूछा गया है, सोलहवीं सुमित्रा महाजन, और सत्रहवीं और अठारहवीं का ओम बिरला है। सत्रहवीं और अठारहवीं का कौन है? ओम बिरला है, ओम बिरला, ठीक है ना, ओम बिरला है, याद रखिएगा ओम बिरला। चलिए तो ये क्रम आप याद रखिएगा, पंद्रहवीं चौदहवीं से, चौदहवीं सोमनाथ चटर्जी, पंद्रहवीं मीरा कुमार, सोलहवीं सुमित्रा महाजन, सत्रहवीं और अठारहवीं ओम बिरला। चलिए उसके बाद देखिएगा कि श्री गुरु नानक देव जी का जन्म राय भोई की तलवंडी वर्तमान ननकाना साहब में कब हुआ था? इनका जन्म जो है तलवंडी में हुआ था, ननकाना साहब में कब हुआ था ये आपसे पूछा गया है। तो गुरु नानक देव जो हैं ये सिख धर्म के संस्थापक हैं, सिखों के दसों गुरुओं में सबसे पहले गुरु हैं ये, ठीक है, याद रखिएगा। और देखिए इनका जन्म जो हुआ था ये चौदह सौ उनहत्तर में, ठीक है, चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था, तलवंडी ननकाना साहब जो कि वर्तमान पाकिस्तान में पड़ता है वहाँ पर हुआ था, ठीक है। अच्छा, इनकी मृत्यु अगर पूछेगा तो याद रखिएगा पंद्रह सौ उनचालीस में करतारपुर में इनकी मृत्यु हुई थी, करतारपुर में इनकी मृत्यु हुई थी और जन्म तलवंडी में हुआ था। तो दोनों तरीके से प्रश्न को आप याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत सरकार द्वारा जल क्रांति अभियान किस वित्तीय वर्ष के दौरान शुरू किया गया था? जल क्रांति अभियान, जल क्रांति अभियान बताइए किस वित्तीय वर्ष में स्टार्ट किया गया था? तो फ्रेंड्स देखिए वित्तीय वर्ष 2015-16 में, 2015-16 के दौरान जो है जल क्रांति अभियान भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। और उस समय ये मंत्री थी उमा भारती, केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा संरक्षण की मंत्री सुश्री उमा भारती, उन्हीं ने जो है इस अभियान की शुरुआत किया था 2015 में, ठीक है ना। तो इतना आप याद रखिएगा। अच्छा, बात यहाँ पर जल से संबंधित आई है तो वर्तमान में याद रखिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्री कौन है? वर्तमान में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री, प्रश्न बन सकता है, जल शक्ति मंत्री कौन है? तो वर्तमान में जो है ये आपके सी आर पाटिल है। कौन है? सी आर पाटिल है। इनका पूरा नाम क्या है? तो चंद्रकांत रघुनाथ पाटिल। क्लियर। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि एक मानक पैमाने वाले आधुनिक मरकरी थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? आधुनिक मरकरी थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? एक मानक पैमाने वाले आधुनिक मरकरी थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये किया था डैनियल गैब्रियल फारेनहाइट ने, डैनियल गैब्रियल फारेनहाइट ने किया था, ठीक है। अच्छा, सेंटीग्रेड पैमाने का आविष्कार किसने किया था? सेंटीग्रेड का एंडर्स सेल्सियस ने किया था, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? बताइए कौन सा शब्द जो है पशु व्यवहार के जैविक अध्ययन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? तो फ्रेंड्स ये कौन सा है बताइए राइट आंसर। तो ये फ्रेंड्स इथोलॉजी हो जाएगा। कौन सा है? तो ये इथोलॉजी होगा। अच्छा, ये जो लॉजी शब्द है ना, लॉजी, यहाँ से मैं दो तीन प्रश्न बता रहा हूँ। यहाँ सबसे पहले जान लीजिए ये एंटोमोलॉजी क्या है? ये कीटों का अध्ययन, कीटों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है, ठीक है, इतना पहले याद रखिए, ठीक है। उसके बाद देखिएगा एक ऑर्निथोलॉजी पूछा जाता है, ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी ये पक्षियों का अध्ययन कहलाता है, पक्षियों का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी कहलाता है, एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन कहलाता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि दोनों याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि कंप्यूटर और इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू थ्री सी का पूर्ण रूप क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट है और कंप्यूटर से संबंधित फुल फॉर्म RRB NTPC में पूछे जाते हैं। चलिए डब्ल्यू थ्री सी का तो यानी कि डब्ल्यू थ्री यानी कि तीन बार डब्ल्यू है, ठीक है ना, और एक सी है, इसका मतलब यही है ना। तो तीन बार डब्ल्यू किस में आएगा, तो वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम, यहाँ पर देखिए world wide web consortium, option A right answer हो जाएगा। क्लियर, अब समझ में आ गया ना, डब्ल्यू थ्री मतलब तीन बार डब्ल्यू और सी। क्लियर। चलिए friends, world wide web consortium. चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि भारत में राष्ट्रीय जलमार्ग वन जो नेशनल वाटरवेज जो है एन डब्ल्यू जिसको बोला जाता है, ये वन जो है इलाहाबाद और हल्दिया के बीच में है, ठीक है ना, इलाहाबाद और ये हल्दिया के बीच में है, ठीक है, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स पूछा गया है कि इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई 1620 किलोमीटर है, ठीक है, याद रखिएगा। ये उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में जो है ये पड़ता है, मतलब ये चारों के साथ शेयर होता है, ठीक है। अच्छा एन डब्ल्यू टू है, एन डब्ल्यू टू जो है ये आपके ब्रह्मपुत्र नदी पर है, धुबरी और सादिया में, असम में पड़ता है, आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना नाभिकीय अनुसंधान रिएक्टर है? भारत का सबसे पुराना नाभिकीय अनुसंधान रिएक्टर कौन सा है? चलिए बताइए राइट आंसर क्या होगा, राइट आंसर इसका क्या होगा? सब लोग फटाफट आंसर कमेंट करिए। सबसे पुराना नाभिकीय जो आपका अनुसंधान रिएक्टर है, तो फ्रेंड्स ये आपका कौन सा है? तो ये आपका अप्सरा है, अप्सरा है, ठीक है, याद रखिएगा अप्सरा भारत की पहली नाभिकीय रिएक्टर है और इसका उद्घाटन जो है उन्नीस सौ सत्तावन में, बीस जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन, याद रखिएगा, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किया था और यह मुंबई के भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के ट्रॉम्बे परिसर में बनाया गया था, ठीक है। तो इतना आप जरूर याद रख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न कर लेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए कि भारतीय निर्वाचन आयोग के अनुसार राजनीतिक दल चुनाव पूर्व किस अवधि में अपना घोषणा पत्र जारी नहीं कर सकता है। जब चुनाव का प्रसार होता है तो आप देखते हैं कि कोई भी राजनीतिक पार्टी है वो अपने 48 घंटे के अवधि जो है सब कुछ बंद हो जाता है, तो 48 घंटे के जो है अवधि इसमें अपना घोषणा पत्र जारी नहीं कर सकता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पतियों में प्रच्छन्न प्रजनन अंग, जिसको कि हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कहा जाता है, इनको हिंदी में गुप्त प्रजनन अंग भी बोला जाता है। प्रच्छन्न के अलावा इसको गुप्त प्रजनन अंग भी बोला जाता है, गुप्त प्रजनन अंग, ठीक है ना। ये आपके पूछा गया कौन सी वनस्पतियों में जो है ये होता है। अच्छा पूछा जाता है, एक अंग्रेजी में बता देता हूँ, plants with hidden reproductive organ are called, मतलब जो प्लांट हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होते हैं उसको हम लोग क्रिप्टोगैम बोलते हैं। उसको क्या बोला जाता है? क्रिप्टोगैम प्लांट्स बोला जाता है, ठीक है। और ये आपके क्रिप्टोगैम में क्या होते हैं बताइए?
यहाँ पर देखिए आपका मार्सिलिया हो जाएगा, जिसमें प्रच्छन्न प्रजनन अंग होता है। मार्सिलिया, यहाँ पर देखिए मार्सिलिया, और हिंदी में कभी कभी इस तरह से मार्सिलिया भी आपको, मार्सिलिया भी आपको इस तरह से दे दिया जाएगा ऑप्शन में, ठीक है ना। तो आप मार्सिलिया याद रखिए और जल तिप्तिया भी याद रख सकते हैं, बट मार्सिलिया इंपॉर्टेंट है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अजंता की गुफाएं कहाँ पर हैं। अजंता की गुफा कहाँ पर है? तो देखिए अजंता की गुफा महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिला में है। अच्छा, महाराष्ट्र में और भी गुफा है, अजंता की गुफा, एलोरा की गुफा, कन्हेरी की गुफाएं। अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं और कन्हेरी की गुफाएं, ये कहाँ पर है तीनों? तो याद रखिए ये तीनों महाराष्ट्र में है, अजंता, एलोरा और कन्हेरी की गुफाएं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए केरल में मोपला विद्रोह जो हुआ था, मालाबार विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, ये कब हुआ था? तो मोपला विद्रोह हुआ था मालाबार तट पर केरल में, याद रखिएगा 1921 में, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि पुस्तक बहुरूपी गांधी किसने लिखी है? बहुरूपी गांधी को लिखा किसने है? तो बहुरूपी गांधी को लिखा अनु बंदोपाध्याय ने, अनु बंदोपाध्याय ने। चलिए उसके बाद देखिएगा कि नादिर शाह ने खाली स्थान दिया गया है, कब जो है भारत पर हमला किया और दिल्ली में लूटपाट किया था? तो देखिए नादिर शाह जो है सत्रह सौ उनचालीस में जो है दिल्ली पर हमला किया था, और उस समय शासक कौन था दिल्ली का? तो मोहम्मद शाह रंगीला था, मोहम्मद शाह था, जिसको कि रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता था, मोहम्मद शाह रंगीला था, ठीक है। नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। सत्रह सौ उनचालीस में यह भारत पर आक्रमण किया था, लूटपाट दिल्ली में किया था, और दिल्ली से कोहिनूर को और तख्ते ताउस को, जिसको कि मयूर सिंहासन कहा जाता है, अपने साथ लेकर के ईरान चला गया था, ठीक है। और प्रश्न बनता है कि तख्ते ताउस पर मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन है? तो वही मोहम्मद शाह रंगीला है। और बनवाया था इसको शाहजहां ने, और तख्ते ताउस पर मयूर सिंहासन पर पहला बादशाह जो बैठा था वो शाहजहां था, ठीक है। चलिए देखिएगा कि शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया, ठीक है ना, इसको हम लोग बोलते हैं फर्मेंटेशन। क्या बोलते हैं इसको अंग्रेजी में? फर्मेंटेशन, और हिंदी में इसको किण्वन बोलते हैं, ठीक है, किण्वन बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना, किण्वन बोलते हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, और किण्वन की खोज लुई पास्चर ने किया था, याद रखिएगा आप। किण्वन की खोज किसने किया था? लुई पास्चर ने किया था। देखिए सर विलियम जोन्स ने जो है कब एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किया था? सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब किया था बताइए? तो सत्रह सौ चौरासी में इन्होंने जो है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किया था। चलिए एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किया था। बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। बुकर पुरस्कार पूछा गया है, और एक आपका है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, यहां से भी प्रश्न बनेगा, मैं आपको बता देता हूं। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, ठीक है ना। तो देखिए बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहले भारतीय मूल के व्यक्ति वी एस नायपॉल हैं, कल ही मैंने आपको बताया था। बट बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला जो है ये आपकी अरुंधति रॉय हैं। उन्नीस सौ संतानवे में इन्होंने जीता था और इनकी पुस्तक है कौन पुस्तक के लिए, तो याद रखिएगा the God of small thing के लिए, the God of small things, ठीक है ना, the God of small things, ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ the God of small things के लिए, ठीक है, याद रख लीजिए इसको। अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय बुकर, ये तो आपका बुकर था। अंतर्राष्ट्रीय बुकर जीतने वाले पहले अगर हम बात करते हैं तो पहली भारतीय लेखिका बनी है गीतांजलि श्री, आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना, टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए उनको यह अवार्ड दिया गया था। क्लियर, गीतांजलि श्री का नाम याद रखिए। निम्नलिखित में से क्या नाभिकीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख खतरा है? नाभिकीय जो ऊर्जा है उसके उत्पादन का प्रमुख खतरा क्या है? तो इसमें अगर हम बात करते हैं प्रमुख खतरा का, तो आपका उसका भंडारण और प्रकीर्णन, ये एक बड़ा समस्या है, बहुत बड़ा एक डेंजरस कार्य है ये, ठीक है ना, उसका भंडारण और प्रकीर्णन, ठीक है, तो याद रखिएगा नाभिकीय ऊर्जा। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा पड़ोसी देश पाक जल डमरू मध्य, जिसको कि हम लोग पाक स्टेट बोलते हैं, और गल्फ ऑफ मन्नार यानी कि मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल के द्वारा भारत से अलग होता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रश्न है कि पाक जल डमरू और मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित समुद्र के एक संकीर्ण चैनल के द्वारा भारत से कौन सा देश अलग होता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, भारत से कौन सा देश अलग होगा? तो फ्रेंड्स ये श्रीलंका अलग होता है पाक स्टेट से, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए सार्वजनिक क्षेत्र में पीएसई का कुछ हिस्सा बेच करके सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के निजीकरण की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? बताइए। सार्वजनिक क्षेत्र का जो पीएसई है उसका कुछ हिस्सा बेच करके सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों को निजीकरण की प्रक्रिया को किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स उसको डिसइन्वेस्टमेंट के नाम से जाना जाता है, उसको विनिवेश के नाम से जाना जाता है, डिसइन्वेस्टमेंट के नाम से इसको जाना जाता है। तो फ्रेंड्स ये सेशन हमारा आज यहीं कंप्लीट होता है। सेशन को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल रहा है, ये भी पीडीएफ एक दो दिन में कल ही हो सकता है मैं दे दूँ आपको, ठीक है ना। वहाँ पर मैंने दो पीडीएफ दिए हुए हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल success kendra क्विज है, चैनल से जुड़िए।